नमस्कार दोस्तों, मैं हूं manassamarth और जैसा कि आप देख रहे हैं कि आजकल डेंगू का सीज़न बहुत चल रहा है। सारे हॉस्पिटल्स, नर्सिंग होम, हर डॉक्टर सारे बहुत बिजी हैं, हर जगह बिल्कुल भीड़ है क्योंकि डेंगू हर जगह फैला हुआ है। डेंगू की वजह से फीवर आता है और फीवर बहुत ज़्यादा लोगों को परेशान कर देता है और बहुत सारे इनमें सिम्टम्स आते हैं। इसके अलावा जो सबसे मेन इसमें प्रॉब्लम है वो है कि प्लेटलेट्स बहुत डाउन हो जाती है। तो आज मैं मिलवाता हूँ मिस्टर देवेन से। ये है मिस्टर देवेन, किसी वजह से मैं इनकी फ़ोटो नहीं दिखा पा रहा हूँ। मिस्टर देवेन जिसकी जिनकी एज 25 इयर्स है, बिल्कुल यंग ब्लड है ये। मिस्टर देवेन को भी बुखार हुआ, वो बुखार वगैरह हुआ, ये सब हुआ, तो जब उन्होंने टेस्ट कराया तो उन्हें डेंगू निकला। डेंगू सुनते फिर ये लोग भी घबरा गए थे। इन्होंने भी सोचा कि हॉस्पिटल में एडमिट कराना है, ये कराना है, लेकिन आजकल रश भी बहुत चल रहा है। तो जब इन्होंने अपना टेस्ट कराया, ये टेस्ट इन्होंने कराया था ट्वेल्थ नवंबर को। जी हाँ दोस्तों, ट्वेल्थ नवंबर को शाम को करीब सात बजे के करीब इनको रिपोर्ट मिली थी। जब इंटरेस्ट हुआ था तो उनको पता लगा कि इनको डेंगू है और इनकी प्लेटलेट्स जो है वो फोर्टी थ्री थाउजेंड, ओनली तिरालीस हज़ार प्लेटलेट्स है, जो कि बहुत डाउन हो रही थी। तो ये लोग बहुत घबरा गए थे। घबराने के बाद इन्होंने सोचा हॉस्पिटल में एडमिट कराएं, लेकिन फिर मिस्टर देवेन को dr.biswaroop roy chowdhury और उनकी डाइट पर बहुत ज़्यादा भरोसा था। वो नेचुरोपैथी में ट्रस्ट करते थे। उन्होंने सुना था dr.biswaroop roy chowdhury की dip diet और फ्लू डाइट के बारे में। तो इन्होंने हमारी शिक्षा से शेयर डॉट कॉम पर जाकर मेरे से कंटेक्ट किया और कंटेक्ट करने के लिए हमारी इस वेबसाइट पर जाकर उन्होंने कंसल्ट मानस पर जाके फॉर्म भरा। फॉर्म भरने के बाद ये बात है थर्टीन नवंबर की, बारह को शाम को इनकी रिपोर्ट आई थी। थर्टीन नवंबर को इन्होंने हमसे कांटेक्ट किया। फिर हमारा जब इनसे कांटेक्ट हुआ तो मैंने इनको बताया कि फ्लू डाइट के बारे में कि इस तरह से फ्लू डाइट लेनी है। इनको सारा समझाया। समझाने के बाद इनके अंदर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेवल आया और प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए कोई बहुत कम था, तो मैंने इनको बताया था कि पपीते के पत्ते, करी के पत्ते और हर श्रृंगार के पत्ते, इन तीनों का काढ़ा आपको पीना है, क्या तरीका है, मैंने इनको सब समझा दिया था। इसके अलावा मैंने इनको बताया था कि जो हमारी थ्री डेज़ फ्लू डाइट है उसका जो थर्ड डेज है, अगर आपको तीन दिन के बाद भी लगता है कि बुखार अभी थोड़ा बहुत है या अभी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, तो आप इस थर्ड डे वाले चार्ट को भी तीन दिन और आप और तीन दिन एक्स्ट्रा आप इसको रिपीट कर देना। ये मैंने इनको समझाया था। इसके अलावा मैंने इनको बताया था कि उसके बाद जब ये तीन और तीन छः दिन हो जाएंगे, उसके बाद आप हफ्ता दस दिन आप dip diet पर आएँ और इस तरह से आपको घबराने की, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं। उसके बाद इन्होंने ऐसा ही किया और इन्हें दूसरे दिन से ही आराम आना शुरू हो गया और इन्होंने बोला कि no, I am feeling comfortable. और उसके बाद चार दिन बाद, यानी कि जब इन्होंने अट्ठारह तारीख को, तेरह को हमसे मिले थे, फिर अट्ठारह को इन्होंने सुबह जब मॉर्निंग में इन्होंने जब ब्लड टेस्ट कराया तो इनका जो प्लेटलेट्स था वो वन पॉइंट नाइन वन लैक्स। जी हाँ दोस्तों, पहले था वो फोर्टी थ्री थाउजेंड और चार दिन के अंदर ही इस डाइट से और इस काढ़ा पीने से तिरालीस हज़ार से एक लाख इक्यानवे हज़ार, यानी करीब दो लाख के करीब, यानी कि जितना था इससे करीब पाँच गुना ज़्यादा ये प्लेटलेट्स इनका बढ़ गया था और इनको काफ़ी सुकून मिला और ये काफ़ी हैप्पी हुए। इनको कोई प्रॉब्लम नहीं थी किसी भी तरह की और तब तक वो एब्सोल्युटली फिट एंड फाइन थे।
तो दोस्तों ये है कमाल dr.biswaroop roy chowdhury और उनकी फ्लू डाइट, उनके डीआईपी डाइट का, कि आप किस तरह से एक बीमारी को बहुत ठीक से आप घर पर खुद ही हैंडल कर सकते हो। ये कोई एक बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है जिसमें आपको किसी की ज़रूरत पड़े। तो मैं सबसे यहाँ पर मैं आपको जो हमारे व्यूवर्स हैं, जो आप लोग देख रहे हैं, सबसे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आजकल आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट्स कर रहे हैं, आप लोग बहुत इंटरेस्ट दिखा रहे हैं और मैं इसके लिए आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि आप लोग सच में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। क्योंकि जब आप कमेंट लिखते हैं इसका मतलब आपको नॉलेज है और उस नॉलेज को जब आप शेयर करते हैं तो मुझे बहुत मज़ा आता है कि आप लोग धीरे धीरे अब डॉक्टर बनते जा रहे हैं। तो यहाँ पर ये मिस्टर सुरेश कुमार हैं, इन्होंने कमेंट लिखा है, मैं आपको बताता हूँ, बहुत अच्छा कमेंट लगा। इन्होंने लिखा है, मैं भारत को लोगों से एक निवेदन करता हूँ कि आप छोटी छोटी बात पर डॉक्टर के पास भागना बंद कर दें। अगर किसी को दो दिन पॉटी नहीं आ रही या भूख नहीं लगती तो वो ज़्यादा डॉक्टर के पास भाग जाते हैं, ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। दवाई की अगर बेवकूफ़ बनाना बंद कर दे, मीन्स इसका कहना है कि ऐसी दवाई की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप बेवकूफ़ बनना बंद कर दें तो कोई माई का लाल आपको बेवकूफ़ नहीं बना सकता। मैंने dr.biswaroop roy chowdhury के साथ हूँ और उनके बताए हुए नुस्खे अपनाकर बहुत बार मैंने अपने आप को ठीक किया। Thank you so much mister Suresh Kumar. और अगर ये राय आप सब लोग रख लें और ये देश नेचुरोपैथी को अपनाए और नेचुरल चीज़ों को अपनाए तो हमारा देश कितना अच्छा और कितना स्वर्ग हो सकता है, आप सोच भी नहीं सकते। एक और कमेंट जो कि ऑनलाइन ऑफसाइड से हमें आया है, बहुत अच्छा लगा। इन्होंने लिखा है, हमने अब ये ठाना है नेचुरोपैथी और आयुर्वेदा को मेन स्ट्रीम में लाना है। तो मैं चाहता हूँ इस देश के हर व्यक्ति का ये नारा हो कि हमने अब ये ठाना है, इस देश में नेचुरोपैथी और आयुर्वेदा को मेन स्ट्रीम में लाना है। तो आप इस बात को ज़ुबान पर ही नहीं, अपने दिल में, अपनी आत्मा में बिठा लीजिए कि आपको नेचुरोपैथी को अपनाना है और अपने आप को इसी से ठीक करना है। मेरी आने वाली वीडियो में मैं आपको धीरे धीरे डॉक्टर बनाना शुरू कर ही दूंगा। dr.biswaroop roy chowdhury ने करोड़ों लोगों को डॉक्टर बना दिया, तो आपको बहुत ईजिली है डॉक्टर बनाना। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूँ, बहुत ईजी चीज़ है। अपने आप को हेल्दी रखना, अपने आप को बीमारी से मुक्त रखना बहुत आसान है। तो दोस्तों ये है कमाल dr.biswaroop roy chowdhury का, ये है कमाल उनकी डाइट का, और ये है कमाल उन लोगों का जो dr.biswaroop roy chowdhury पर ट्रस्ट करते हैं। तो मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप नेचुरोपैथी पर ट्रस्ट कीजिए और नेचुरोपैथी को अपनाइए, देखिए आपका जीवन कितना अच्छा होता है। आप हमेशा दवाइयों से, डॉक्टर से, हॉस्पिटल से कोसों दूर रहेंगे, ये हमारा आपसे वादा है। जल्दी मिलता हूँ, और अगर आपको कोई दिक्कत परेशानी है तो आप हमसे कंसल्ट कर सकते हैं, हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट शिक्षा से सेहत डॉट कॉम पर जाकर या नीचे लिखे गए इन नंबरों पर या इस तरीके से कांटेक्ट करके। Thank you so much once again for watching this video. जल्दी मिलता हूँ, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। नमस्कार।